परिवर्तन आसान नहीं होता पर जब होता है तो एक सुखल सवेरा लेकर आता है कुछ ऐता ही सपना देख रही है गाउकन हडी की सुशक्षित पंचायर जिसकी मुख्या महिला सरपंच स्वीती लखा कत्यान उच शिक्षा प्राप्त है परतमान में सीविल प्रिक्षा के त्यारी भी कर रही है उन्होंने जब गाउं में गोबर गंदगी के जेर देखे तो इसका उपाय उनको सुझा वेस्ट प्लाट के रूप में बस इसके बाद उन्होंने इस बारे में गाउं पंचायर से अपने विचार सांजा किये सभी पंचाय सदस्यों को ये सुझा पसंद आया और सब समती से परताव पास किया गया कि गाउं में solid waste, liquid waste वे bio waste प्लाट के लिए सरकार से साईयों वेमारक दर्शन प्लाट करें जिससे जहां गाउं में कच्रे की समस्य से निजास पाय जा सकेगा वहीं गाउं को कुन स्वच्चता की ओर भी ले जाया सकेगा ग्राम सरपंच प्रीटी लख्खा कत्याल का कहना है कि उन्होंने गाउं में गंदगी के साई मिदान के लिए ये उपाय सोचा है इसके साथ ही उनका ये भी कहना है कि वो आज पास के अन्या गाउं में ये संदेश देने का प्रयास कर रही है कि 5,000 से उपर अबादी के गाउं भी उनकी इस मुहीं से जुड़े जिससे संयूद प्रूप से सरकारिस कारे में सहयोग परदान करें जिसके अनसार गाउं को निर्मल गाउं बनाने के लिए जो पहल है वेस्ट मैंजमेंट है जो प्लांट है उसके लिए सरकार जनकलत अपील की है रजुलेशन डाला हुए ज़िए गाउं की जो एफिल अलिग लिगविड वैस्ट मेंजमेंट और लिगविड मेंजमेंट और ढयो प्लाइट यू जू प्लांट के लिए लगाने के लिए अप्लाइशन दाला हुआ है अभश गाउं के दूसरे आस-पास गाउं की सरपंच हैं अपने गाओं में इस तरह की जो वेस्ट मेनेजमेंट की हैं प्लांट्स लगाए जाएं और गाओं को निर्मल गाओं बनाने के लिए एक अच्छी शुरुवात और नहीं पहल हो गाओं के विकास में जो एहम भागेदारी है गाओं के लुगाओं की उनको नशेशे दूर र सरकार से अनुपण है कि इसके लिए जो सहयता है वो करें गाओं को हम नशे से मुखक है वेखतारी है तुछेरी ese करी हमारे गाओं में एक से बड़ कर एक कारिया difficulty है हमारे गाओं में युवां को नशेसे दूर रखने के लिए उन्होंने गाओं में स्टेडिम्ад उजिम् क की मांग रखिये सरकार से और गाउं को सवच्छता सवच्छ गाउं बनाने के लिए उन्होंने सोलिड बेस्ट मनेजमेंट प्लांट कई ऐसी चीजे जो हर गाउं मतलब गाउं में चारो साइड सुलब सवच्छा ले वगएर यह होने ची इन चीजों कोई सरकार से मांग तो यही मांग है कि जल से जल विकास कारिया करवाए जाए गाउं में